हेलो दोस्तों सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल संकल कोचिंग गंगानगर को और साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर लें जिससे की हमारे आने वाले नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहें सबसे पहले सब्सक्राइब कोचिंग गंगानगर में आपका फिर से एक बार स्वागत है आएम डॉक्टर विनीता चोहान फ्रम राजस्तान यानिवस्टी आपकी कोश्चंच की संक्रला में एक बार फिर से कुछ लाइब्रेरी साइंस के इंपॉर्टेंट कोश्चंच लेकर उपस्तित ह मैं आज आपको जो जादा कुश्चंच होंगे वो फाइब लाइब्रेरी साइंस या पुस्तकाले विज्ञान के पांस सुद्र बहुत इंपॉर्टेंट अप टॉपिक भी है और हर वर्ष उस पर से कुश्चंच पूछे भी जाते हैं तो मैं आपको जादा कुश्चंच जो हैं उसी से संबंदित बताऊंगे तो शुरू करते हैं हम पहला प्रिश्चन है डिलीवरी ओफ बुक्स एक्ट में शामिल नहीं है पुस्तके पत्र पत्री काएं समाचार पत्र या द्रश्य शव्य प्रलेक डिलीवरी ओफ बुक्स एक्ट है आजादी के बाद भारत सर प्रतिक पुस्तक की एक कॉपी प्रकाशक को नेशनल लाइबरी ओफ इंडिया केलकटा तथा तीन अन्य डिपोजिटरी लाइबरी जिन में कौने मेरा पब्लिक लाइबरी मदरास रॉयल एशियाटिक सोसाइटी मुंबई तथा तीसरी जो लाइबरी थी वो दिल्ली पब प्रकाशलियों को जमा करनी जरूरी थी 1956 में इस एक्ट को रिवाइज किया गया और इसमें बुक्स के साथ साथ परियोडिकल्स और न्यूस पेपर को भी शामिल कर लिया गया था तो डिलीवर बुक्स एक्ट में वरतमान समय में पुस्तकें पत्र पत्रिकाएं तथा जमील है बट अभी भी ड्रश्य शव्य पर लेग शामिल नहीं है इसका सही उत्तर है D ड्रश्य शव्य पर लेग हमारा दूसरा परशन है राष्टी पुस्तिकाले में निम्नलिकित मुद्रिक सामगरी का निक्शेपागार है निक्शेपागार यानि repository है मतलब राष्टी पुस्तिकाले निशनल लाइब्रिरिरी उफ इंडिया में किन किन reading materials का या sources of materials का deposit किया जाता है ए है भारत में उत्पादित मुद्रित साहिते बी भारतियों द्वारा लिखा गया साहिते जो विदेशों में मुद्रित होता है सी विदेशियों द्वारा भारत से संबंदित साहिते एंड बी उप्रोक्त सभी तो फ्रेंड्स जो नेशनल लाइब्रेरी ओफ इंडिया है उसमें ये सबी जमा होते है इसका सही उत्तर है डी नेशनल लाइब्रेरी ओफ इंडिया में भारत में उत्पादित जो साहिते है वो सारी उसकी एक कॉपी जमा करानी ज़रूरी है भारतियों द्वारा लिखा गया साइट ये भारतियों ने लिखा है लेकिन उसका मोद्रण या प्रिंटिंग उसका विदेशों में हो रहा है वो भी आपका Delivery of Books Act के तहट इंडिया में जमाऊगा विदेशियों द्वारा भारत से संबन्द लिखा गया साइट विदेशी व्यक्तियों ने भारत से संबन्द जो साइट लिखा है उसकी भी एक कॉपी जो है Monation Library of India केलकटा में तथा तीन अतरिक्त जो Depository Library जिसके अभी हमने पहले वाले कुश्चन में बात की उनमें जमा होती है Delivery of Books सक्ट जो लागू किया गया था उसका प्रमुक देश था कि भारत में प्रकाशित साहित्ते को भावी पीडी के लिए सुरक्षित रखना अर्थात की ज्यान को भावी पीडी के लिए सुरक्षित रखना तो भारत से related चाहे विदेशियों के द्वारा लिखा गया हो भारत में मुद्रित हुआ हो या विदेशों में मुद्रित हुआ हो सभी साहित्ते को ज्यान को भावी पीडी के लिए सुरक्षित रखने के लिए एक एक कॉपी इन चारों डेपोजिटरी लाइबरेरी में जमा करनी ज़रूरी है तो इसका सही उत्तर है डी उपरोक्त सभी हमारा नेक्स्ट प्रेशन है डॉक्टर रंगानाथन के पुस्तकाले विज्ञान के पांच सूत्रों की परिकल्पना कप की गई थी जैसा मैंने आपको शुरुडबात में बताया कि हम अपनी इस चो कॉप्टन की सिरीज है उसमें फाइव लाइबरी साइंस से रिलेटेट कॉप्टिन्स जाधा करेंगे डॉक्टर रंगानाथन ने लाइबरी साइंस के फाइव लाइबरी साइंस की परिकलपना 1928 में की थी इसका सही उत्तर है ए ये पुस्तकाले विज्यान के पांसुत्र हैं ये लाइबरी साइंस का आधार वूद साहित है universally accepted हैं पांसुत्र जैसा आप सभी को पता है पुस्तकाले उपियोग के लिए है प्रतेक पाठख को उसकी पुस्तक मिले प्रतेक पुस्तक को उसका पाठख मिले पाठख का समय बचाओ और next लाइबरी एक वर्धनशील या पुस्तकाले एक वर्धनशील संस्ता है पहला जो पहला सुतर जो है वो केंदरित है लाइबरीरी पर की लाइबरेडी इस फोर उस शुतर है आपका बुक शुयार आड्ट फोर यूस बट इसका केंदरिबिंदू है लाइबरीरी दूसा जो सुतर है प्रतेक पाठesis केंदरियोन केंदर making? पॉइंट है पाठक यानि कि रीडर को उसकी किताब या पुस्तक या पाठक समगरी आसाली से मिले। इसका केंद्र बिंदु फिर से पाठक है पाठक का समय बचाओ और उसमें मुख्य भूमी का पुस्तकाले करमचारी की बताई गई है कि पाठक का समय बचाने में पुस्तकाले करमचारी प्रमख भूमी का निभा सकता है पांचवा सुत्र है पुस्तकाले एक वर्धनशील संस विकास होता है लंबाई में और चोड़ाई में उसी तरह पुस्तकाले को भी हमें माना है कि वो भी उसी तरीके से विक्सित होगी हमें पुस्तकाले की प्लानिंग करते समय इस बात को ध्यान रखना है कि पुस्तकाले एक बढ़ने वाली संस्ता है उसका विकास भी बच्चे क तरह लगबग 18-20 साल तक होगा उसी के अकॉर्डिंग हमें हर प्लान करना होगा पुस्टकाले के लिए इस्थान आगे पीछे और आजू-बाजू में इस्थान खाली होना चाहिए तो इसका जो सुत्र है पुस्टकाले विज्ञान का इसका प्रतिपादन डॉक्टर रंगा में किया था और प्रकाशन 1931 में 5 laws of library science नामक पुस्टक में किया था हमारा चोथा प्रिश्ण है कितना सरल, कितना छोटा, किंतु कितना गूर, how simple, how tribal and yet how seminal उपरोक्त कथन का संबंद है डॉक्टर रंगानाथन ने यह कथन बूला था पुस्टकाले विज्ञान के 5 सुत्र के लिए तो इसका जो सही उत्तर है वो डी है पुस्टकाले विज्ञान के 5 सुत्रों से इनको डीटेल अध्यन करेंगे या आप गहन अध्यन करेंगे तो रंगानाथन के पुस्टकाले विज्ञान के 5 सुत्र रंगानाथन के दर्शन पर आधारित हैं जब हम इने पढ़त आप इसमें discuss करने हम बैरते हैं तो अभी भी discuss करते वक्त शंशे बैदा होने लगता है कि उपरोगत प्रश्न में द्विते सुत्र होगा कि द्विते सुत्र होगा कि प्रिथम सुत्र होगा तो रंगाना थन ने इसी सुत्र के लिए इने पांच सुत्रों के लिए यह बात कई थी कि कितने सरल हैं, लिख कितने छोटे हैं, लेकिन कितने गहरे हैं इसका सई उत्तर है आपका D पुस्तकाले विज्ञान के पांच सुत्र होगा हमारा पांचमा प्रश्ण है डॉक्टर रंगानाथन ने किसकी तुलना उपनशत के आच्रन संबंदी नियम सत्यम बदह सत्य बूलों से की है डॉक्टर रंगानाथन ने पुस्तिकाले विज्ञान के पांच सुत्रों की तुलना सत्यम बदह या सत्य बूलों से की है रंगानाथन ने कहा था कि जबी कभी भी हमें पुस्तकाले में कार्य करते समय कुछ संशे हो या कोई डाउट हो निर्णे लेने में असमंजस हो रहा हो तो हमें उस्तकाले विज्ञान के पांच सुत्रों को ध्यान में रखकर निर्णे लेना चाहिए रंगानाथन ने इन सुत्रों को हाई कोड की संग्या भी दी थी कि निर्ने लेने में असमंजस या निर्ने अनिर्ने या मतभेद की स्तिती में हाई कोड भूमी का निवाता है उसी तरह पुस्तकाले विज्यान के पांस सुत्र भी जब कभी हमें किसी कारे करते समय निर्णे को लेने में असमंजस के स्थती हो तो हमें इन पुस्तकाले विज्ञान के पांस सुत्रों को किंद्र में ध्यान रखकर निर्णे लेना चाहिए इसलिए रंगानाथन ने पुस्त्काले विज्यान के पांस सूत्रों को आचरन समबंदी नियम सत्यम वदर या सत्यबोलू कहा था हमारा छटा प्रश्न है पुस्त्काले विज्यान के कानून भी उतने ही प्रामानिक हैं जितना की उस्तकाले विज्यान के कानून या 5 laws of library science उतने ही प्रमानिक हैं जितना की A है Einstein का सापिक शिक्ता का सिध्धान, B है Newton का गुरूत्वाकशन का सिध्धान, C है Charles Darwin का क्रम विकास का सिध्धान और D है उपरोक्त सभी, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि ये सभी सिध्धान universal है, word level पर accepted हैं और सभी जाने माने विज्यानिकों के द्वारा दिये गए हैं तो पुस्तकाले के विज्ञान के कानून या five laws of library science उतने ही प्रमानिक हैं जितने की ये सभी सिध्धान, इसका सही उत्तर है, D उपरोक्त सभी क्योंकि पुस्तकाले विज्ञान के इन पांच सुत्रों को विश्व इस्तर पर सुईकार किया गया, समय के बढ़ते करम में या सूचना के विकास करम में, सूचना के सुरूप में जैसे जैसे परिवर्तन होता गया, पुस्तकाले विज्ञान के पांच सुत्रों को भी उस फिर उसके बाद web is for use and now media is for use इन्हें जस तरीके से सूचना के स्वरूब में परिवर्टन हो रहा है उससे के according इनको परिवर्टत करके दिखा गया और यह महसूस किया गया और यह मतलब यह अंतिम निर्णे निकला कि यह आज भी उतने ही सार्थक हैं उतने ही उपयोगी हैं जितने की इनके निर्मान के समय में थे हमारा साथवा प्रशन है उस तक रैक की आदरशक उचाई है ए है साड़े छे से साथ फूट बी है छे से साथ फूट सी है सवा छे से साथ फूट and डी है पौने साथ से साथ फूट छे से पीन बटा चार से साथ फूट तो इसका सही उत्तर है सवाचे से साथ फूट उस तक रैक के लिए डॉक्टर अंगानाथन का कहना था कि रैक की उचाई इतनी होनी चाहिए जिससे की एक सामाने हाइड वाला व्यक्ति आसानी से उपर रखी हुई शेल्फ की पुस्तकों को भी देख सके तो रैक की जो आदर्शक उचाई है वो सवाचे से साथ फूट होनी चाहिए जिससे की पाठक को उपर की रैक से पुस्तके उतारने में भी असुविधा नहीं हो हमरा आठवा प्रिशन है दो रैकों के बीच छोड़े जाने वाला प्रामाने के स्थान है यानि आमने सामने जो दो रैक रखी हैं जिनमें की ह हमने पाठे सामगरी वस्तकों आधी को संग्रहित किया है उनमें कितना स्टंडर साइज छोड़ना चाहिए या कितनी जगह छोड़नी चाहिए A औप्शन है साड़े चार से छे फूट B है चार से छे फूट C है तीन से पांच फूट and D is पांच से छे फूट तो इसका सही उत्तर है स्टुडेंट साड़े चार से छे फुट जो स्टेंडर्ड जगर होनी चाहिए दो अलमारियों के बीच में साड़े चार से छे फुट होनी चाहिए कि दो व्यक्ति आसानी से कुछ देर अगर उन्हें देखनी भी है तो आसानी से दो व्यक्ति आमने सामने खड़े ह कर अपनी किताबों को ढूंड सकें और दो व्यक्तियों के चलने की जगा हो तो इसका सही ए आंसर है साड़े चार से छेवुद। हमारा अगला प्रश्ण है रंगानाथन के अनुसार सेवा ही करमचारी का धर्म है प्रतिफल की कामना नहीं। कि हमें पुस्तकाले की करमचारी को सेवा की भावना होनी चाहिए, उसके बदले में परतीफल क्या मिलेगा उसकी उसे इच्छा नहीं रखने चाहिए, तो उक्त बाके का संबन्द किस से है? इसका A option है पुस्तकाले विज्ञान के प्रथम सुत्र से, B है पुस्तकाले विज्ञान के तितिय सुत्र से, C पुस्तकाले विज्ञान के तृतिय सुत्र से, and D पुस्तकाले विज्ञान के चतुर्थ या फोर्थ लॉज से, इसका सही उत्तर है पुस्तकाले विज्ञान के प पुस्तकें उब्योग के लिए हैं, पुस्तकें उब्योग कब होंगी जब कि हम कुछ अपने efforts करें या सेवा करें पाठकों के द्वारा जो भी उन्हें आविशयकता है पाठे सामगरी की उसको जाने और उन्हें पुस्तकें उब्योग के लिए करने के लिए डॉक्टर पुस्तकाले में उचित प्रिकाश की विवस्ता हो इस तरीके से ये जो सुत्र है इसका संबंध है पुस्तकाले विज्ञान की प्रथम सुत्र से सेवा परमो धरम और प्रतिफल की कामना नहीं हमारा अगला और दस्वा प्रश्न है पुस्त के संरक्षनार्थ है उख्त कथ दॉक्टर अंगानाथन के किस सुत्र ने प्रतिष थापित या रिप्लेज किया है। तो आपको मैं बताना चाहूँगी कि जो वरतवान समय में डॉक्टर अंगानाथन के पुस्तकाले विज्ञान के पांच सुत्र हैं। पराचीन समय में उसके विपरियत स्थिती थी पराचीन समय में पुस्तकों को उपयोगार्थ या उपयोग के लिए या जो हमारा पहला सुत्र है बुक्सार फर यूज वो नहीं था किताबों को ताले में बंद करके और जंजीरों से बांद कर रखा जाता था तो हर व्यक्ति को किताबें देखने और पढ़ने की अनुमति नहीं थी, क्योंकि उसका मुल्भाव ये था कि पुस्तकें खराब ना हो जाए, उस समय प्राचीन समय में मुद्रण कला नहीं थी, हस लिकित गरंथ थे, लेखन की जो विधी थी, वो भी सीमिप थी, कागज का विश्कारभी चीन में काफी समय बाद हुआ था, तो पुस्तकों को उप्योग के इस्थान पर, उनकी संरक्षन या सुरक्षा या उनको अच्छे से रखने की भावना पर बल दिया जाता था, जाता था, और डॉक्टर रंगानाथन ने इस सुत्र को प्रतिस्थापित किय पुस्तकाले विज्ञान के प्रत्थम सुत्र, बुक्स आर फॉर यूस या पुस्तके उप्योग के लिए है, हमारा अगला प्रश्न है, राज्य में पुस्तकाले तंत्र के स्थापना करना, पुस्तकालेयों के सर्वुत्त मुखी एवं संतुलित विकास के लिए आवशयक है, उक्त कथन का संबंद है, राज्य में पुस्तकाले तंत्र या लाइब्रेरी नेटवर्क के स्थापना करना, और लाइब्रेरी का ओवरॉल डवलप्मेंट करना, किस का संबंद है, इस कथन का संबंद पुस्तकाले विज्ञान के किस सुत्र से है, तो इसका सही उतर है, बी पुस्तकाले विज्यान के दिती सुत्र से पुस्तकाले विज्यान के दिती सुत्र में डॉक्टर रंगानाथन ने किंद्र सरकार की दाइत्व की बात की है पुस्तकाले अधिकारियों के दाइत्व की बात की है पुस्षकाले करमचारियों की responsibility की बात की है अईम सुआम पाठकों की responsibility की बात की है राज्य सरकार का धैत्व है कि पुस्षकाले अधिनियम को लागू करें पुस्षकाले आंदूलन को बढ़ावा दें पुस्षकाले के लिए वित्यका परावधान करें और libraries की एक chain या शंकला बनाएं तो chain या शंकला यानि की library network library network की स्थापना करना ये पुस्तकाले विज्यान के दितिय सुत्र की मांग है चाहि कोई भी पुस्तकाले कितना भी विकसित क्यों ना हो उसका बजट कितना भी अधिक क्यों ना हो लेकिन वो इतना संबरदशाली नहीं हो सकता कि विश्व में प्रकाशित समस्त बुश्टकों को खरीच सके या अपने पाथकों की समस्त अवश्यक्ताओं को पूरा कर सके तो पाठकों की सभी हवशेक्ताओं को पूरा करने के लिए डॉक्टर रंगानाथर ने शंकला बदीसंगठन या लाइबरीरी जो आपस में सहयोग करने की सिरह दी थी अगर मान लिजे किसी लाइबरेरी में पाठक के द्वारा या रीडर्स के द्वारा किसी डॉक्यमेंट की रिक्वार्मेंट की गई है और वो लाइबरेरी में अवेलेबल नहीं है तो उस लाइबरेरी को दूसरी लाइबरेरी से जहां कि वो रीडिंग मटरियल करना चाहिए तो उक्त जो कथन है इसका संबंध है पुस्तकाले विज्यान के 20 सुत्र से हमारा बारवा प्रश्न है network of libraries किस सुत्र की मांग को पूरा करता है सेम ही प्रश्न है network of libraries यानि की लैबरेरी का एक जाल पुस्तकालियों का जाल किस सुत्र के अंदरगत आता है तो इसका सही उत्तर है डीज विद्य सुत्र पुस्तकालिय विज्ञान का सकिन्ड लौ है वो कहता है प्रतिक पाठक को उसकी पुस्तक मिले तो प्रतिक पाठक के लिए ये संभव नहीं है कि जहां वो लाइब्रेरी हो उसके आसपास वो रह रहा हो या वो लाइब्रेरी में डेली आ सके तो इसके लिए डॉक्टर अंगानाथा ने का कि लाइब्रेरी का एक जाल हमें बिच्छाना है एक तंद्र लाइबरेरी नेटवर को इस्थापित करना चाहिए तबी प्रतेक पाठक को उसकी पुस्तक मिलेगी और इसके लिए उन्होंने जो प्रहुक रेस्पॉंसबल इडि बनाई बताई थी वो बताई थी केंद्र सरकार या राज्य सरकार की हमारा तेरवा प्रश्ण है पुस्तकाले में परदान की जाने वाली इंटर लाइबरेरी लोन सेवा किस सूतर से संबंदित है तो पहले हमें यह पता होना चाहिए कि what is the meaning of इंटर लाइबरेरी लोन या अंदर पुस्तकाले रण एंटर लाइबरेरी लोन होता है एक लाइबरेरियन के द्वारा उसके पाठक के द्वारा मांगी गई पाठे सामगरी को दूसरी लाइबरेरी या दूसरे लाइबरेरियन से उधार लेकर देना मान लीजे मेरी library में कोई reader ऐसा आता है जिसना reading या कोई ऐसी book की मांग की है वो हो सकता है कोई आचोड़ी हो वो हो सकता है कि हमारा head of the institute हो या हो सकता है कोई library को visit करने आया हो कोई foreigner हो या कोई academic पाठक हो कोई researcher हो उसने किसी ऐसी किताब या reading material की मांग की है जो मेरी library में नहीं है और मुझे पता है कि वो reading material या वो book दूसरी किस library में upload हो सकता है तो मैं उस library के librarian से किताब को मंगवा कर 10-15 दिन या महीना जितना की मेरे reader को जरूरत है उतने दिन के लिए किताब को मंगवा कर और उस reader को प्रवाइड कराओंगी तो एक librarian के दौरा दूसरी library से अपने reader की requirement को पूरा करने के लिए libraries की किताबों को मंगवाना कहलाता है इंटर library loan अंते पुस्तकाले यानि एक पुस्तकाले से दूसरे पुस्तकाले को किताब या reading material प्रवाइड करना अब इसका सम्मंद किस सुत्र से है तो जो मैंने reading material मंगवाया है वो मैंने मंगवाया अपने पाठकों की आवशेक्ता को पूरा करने के लिए और पाठकों का किंदर विंदू जिसमें है वो है दूसरे पुस्तकाले से पुस्तकाले विज्ञान की किस सुत्र की अवहेलना होती है सामनत या readers की यह अभीवरती होती है या आदत होती है कि जो किताब उन्हें काम की है तो वो सोचता है कि एक रुपया पर डे फाइन लगना है पंदरा दिन के बाद जो फाइन लिया जाता है सामनेता है लाइबरीज में वो वन रुपय पर डे होता है तो और 15 दिन दखूँगा 15 रुपया फाइन देदूँगा लेकिन किताब को मैं पढ़ूँगा तो विलंब से लोटा ने या उसने लापर भाई के कारण भी कभी कभी पाठक किताबों को नहीं लोटाते कि 1 रुपी is not a big amount तो अगर वो पुस्तकें देर से लोटा रहे हैं औ एक पाठक के पास किताब 15 दिन से ज़्यादा पड़ी होई है और दूसरा पाठक लाइबरेली में उस बुक के लिए कई बार चक्कर लगा चुका है तो हमारा जो दूसरा सुत्र है प्रतेक पाठक को उसकी पुस्तक मिले उसकी अवहेलना हो रही है इसका सही उत्तर है भी दूसरा सुत्र की हमारा पंदवा प्रशन है पनर विन्यास पाठक को उस्तक की और आकशित करने का अवसर प्रधान करता है उक्त कथन सम्बंदित है पनर विन्यास मिन्स री अरेंजमेंट लाइबरेरी को आपने री अरेंज किया किताबों को थोड़ा सा अरेंजमेंट हमने चेंज कर दिया, लाइप्रेरी नई सी नजर आने लगी, यह किस लिए किया हमने, किस सुद्र के पालना को पूरा करने के लिए किया, तो हम अगर इसको जनरली लें, अपने घर से भी लें, तो हम अपने घर को भी कुछ-कुछ समय बाद रियरेंज करते हैं, रियरेंज करते हैं, हमें अच्छा लगता है, तो हम पाठकों को पुस्तिकाले के प्रती आकशित करने के लिए, और पुस्तिकों का उब्योग करने के पवसर यानि कि लाइबरी में कुछ नया सा देखता है तो पाठक देखने आता है और प्रतेख पुस्तक को उसका पाठक मिलता है हमारे पुस्तकाले विज्ञान के तृतिय सुत्र का या धर्ड लौ ओफ लाइबरी साइंस को पूरा किया जा सकता है हमारा सोलवा प्रश्न है अपूपा का संबंद पुस्तकाले विज्ञान के किस सुत्र से है यह अपूपा डॉक्टर रंगानाथन का फॉर्मूला था इसमें यू अम्बरल है पी पहनम्बरल है एंड ए इस अलाइन मतलब की यू मेन किताब है उसके दौना तरफ जो पी है वो उससे संबंदित किता किताब है और जो ए है वो भी उससे थोड़ा कम संबंद रखने वाली पुस्तके हैं तो रंगानाथन कहते थे कि किताबों का जो अरेंजमेंट है वो करना चाहिए अपूपा पैटर्ण से यानि कि जो किताब किसी पाठक के मूल विशय या मेन सब्चक्ट से है उससे पास क का संबंद रखने वाली किताबें उसके आजू बाजू में हो यानि कि उससे निकट का संबंद रखने वाली और उससे थोड़ा दूर का संबंद रखने वाली किताबें उसके आपजू बाजू में हो तो इसमें अपूपा में यू है मेन बुक्स पी है मेन बुक्स से पास इससे पुस्तकाले विज्यान के द्विती सुत्र का पालन होता है, प्रतेक पाठक को उसकी पुस्तक मिले, जब पाठक अपनी में सब्चक की किताब लेने आएगा, तो उससे रिलेटेड किताबें उससे पी के रूप में आजू बाजू में मिलेगी, और उससे थोड़ा सा और कम रिलेटेड किताबें एकी रूप में उसके आजू बाजू में मिलेगी, तो इसका मुख्य जो है वो मुख्य रूप से द्विती सुत्र का पालन होता है, बड़ तिती सुत्र का भी पालन होता है, तिती सुत्र का पालन इस तरह से कि प्रतेक पुस्तक को उसका पाठ अपूपा पैटर्ण का मुख्य रूप से पालना होती है द्वित्य सुत्र की and third law is also related to अपूपा पैटर्ण हमारा सत्रमा परशन है आवश्यक्ता होने पर वर्गों की निर्पेक्षिस्तती का पालन करने से पुस्तिकाले विज्ञान के किस सुत्र का पालन होता है पहले हम य सपिक्षिक एंडर Yep deck दो स्तिती होती है क्लास नंबर की सपिक्षिक इस्तिती यानि जो किताब क्लास के क्ली स्टॐ पर अकॉर्डिंक जहां पर आने चाहिए वहीं आने जोने चाहिए अगर one number पर universe of knowledge है तो one number पर universe of knowledge, two number पर library science की किताब, three number पर book science, four number पर journalism की किताबें अरेंज होने चाहिए लेकिन ये रंगानाथन कहते हैं कि आवशक्ता होने पर, यानि अगर हमें जरूरत है, हमें लगता है कि one, two, one और three पर एक नंबर है जो universe of knowledge है और three book science है और चार जर्नलिजम हुआ है लाइबरेरी में है ही नहीं तो हम चाहें तो पहले सबसे वहले दो लाइबरेरी science की किताबों को अरेंज कर सकते हैं according to requirement of our users इसी तरह से मान लीजे कि आपकी लाइबरेरी में सबसे ज़्यादा science के student आते हैं या आपकी लाइबरेरी में science विशे के साथ साथ arts विशे भी है और arts के student ज़्यादा आते हैं दॉक्टर रंगानातर ने अपनी कोलन वर्गिकन पद्दती में उसको हम थोड़ा सा उसमें लचिले या उसमें ढील भी दे सकते हैं और according to our readers हम उसी के according arrangement को change भी कर सकते हैं ताकि पाठकों का समय बचे तो इसका जो सूत्र का संबंध है वो है चत्थृत सूत्र आवशक्त होने पर बर्गों की निरपेक्ष सिति का पालन करने से पुस्टकाले विज्ञान के चतुर्त सूत्र यानी पार्ठकों का समय बचे का पालन होगा नेक्स्ट हमारा अठार्मा प्रश्ण है पुस्तिकाले में विभिन गाइड्स का प्रियोग करने से पुस्तिकाले विज्ञान के किस सुत्र का पालन होगा जैसा कि हम देखते हैं कि हम किसी mall में जाते हैं या हम किसी shop पर जा रहे हैं तो जग़ जग़ कही guides लगी होती हैं जैसे women's section, men's section, children's section अगर हमें children's related कुछ रहना है तो हम वो guide देख कर और अपने आपी तुरंट children's section जो first, second, third जिस floor पर भी उसमें पहुँचाते हैं तो उसी तरह libraries में भी guides लगी होती हैं जिसमें कि आपका periodical section, reference section, issue written section, research section इस तरीके से जग़ जग़ तक्तियों पर लिखकर library में लगाया हुआ होता है जिससे पाठकों के समय की वच्छत होती है तो जो पुस्तकाले में विभिन guides का प्रयोग करने से पुस्तकाले विज्यान के चत्थूर्त सूत्र का पालन होता है इसका सही answer है D, चत्थूर्त सूत्र हमारा उन्नीस्वा प्रश्न है दाब छपाई, tooling क्या है A है पुस्तकों को प्रिंट करने का उपकरन B है पुस्तकों के spine tag के इस्थान पर चपाई C है कलात्मक चपाई और D है आदुनिक चपाई तो जो दाब चपाई है इसका सही उत्तर है पुस्तकों के spine tag के इस्थान पर चपाई जैसा कि हम जानते हैं कि लाइबरेरी की जो पीट लाइबरेरी में किताबों की पीठी का स्पाइन होता है किताब का पीछे वाला स्थान वहाँ पर हम नीचे से 1.25 संटीमीटर छोड़ कर एक स्पाइन टैग गोल लगाते हैं जिस पर किताब का कॉल नंबर और एक्षेशन नंबर लिखा जाता है तो दाब चपाई है स्पाइन टैग नहीं लगा रहे हम और कॉल नंबर और एक्षेशन नंबर को च्छाप रहे हैं या चपाई के द्वारा हम उसको स्पाइन टैग के स्थान पर लगा रहे हैं देट इस टूलिंग और दाब छपाई हमारा बीसवा प्रशन है Library of Congress के द्वारा सूची पत्रकों को मुद्रित करवाने से पुस्टकाले विज्ञान के किस सुत्र को प्रमक रूप से पूरा किया गया था तो सूची पत्रक यह 12.5 x 7.5 cm के कार्ड होते है यह 5 x 3 इंच के स्टेंडर्ड इनका कार्ड का साइज होता है इन कार्ड पर किताबों की सूची या केटलोग एंट्रीज करके और उसे केटलोग कैबिनेट में रखा जाता है केटलोग कैबिनेट में रखे गए कार्ड को एक बार में एक ही व्यक्ति देख सकता है अगर रंगानाथन के किताबें एक reader देख रहा है तो दूसरे reader को wait करना होगा कि वो जब उस catalog cabinet से हटेगा तो रंगानाथन की कौन-कौन सी list of books library में available है वो तब ही देख सकता है लेकिन अगर आपने सूची पत्रकों को print करवा लिया है जो आपके catalog cards हैं उन्हें print करवा लिया है तो उसकी हम 5-10 copy print करवा कर library में reading room में table पर डाल सकते हैं जिसकी पाठक जिसको जो किताबें देखनी हैं वो देख सकता है एक साथ 10 user भी उसको use कर सकते हैं तो सूची पत्रकों को Library of Congress ने मुद्रित कराया उससे प्रमुक रोप से पुस्तिकाले विज्यान के चतुर्थ सुत्र पाठकों का समय बचे उसको पूरा किया गया था इसका सही उत्तर है भी चतुर्थ सुत्र हमारा 21 परशन है पुस्तिकाले के नियोजन, प्रबंदन तथा संगठन का सम्मंद पुस्तिकाले विज्यान के किस सुत्र से है यानि Library की Planning करनी है, Management करना है, Organization करना है ये किस सुत्र के अंदर का ध्यान रखा जाता है इसका सही उत्तर है पंचम सुत्र से डॉक्टर रंगान अथन ने 5 Law of Library Science में 5th Law की तुलना की थी एक Growing Organism से 5th Law था Library is a Growing Organism जिस तरह से जीव एक वर्धनशील प्राणी है, उस तरह से Library भी एक वर्धनशील संस्था है और उसमें वर्धनशील तत्वों उन्होंने तीन बताए थे पुस्तक, पाठक और करमचारी उन्होंने का Library आज जैसे बच्चा पैदा हुआ है Library पैदा हुई है तो जिस तरीके से बच्चा बढ़ेगा उसी तरह से पुस्तकाले में पुस्तकें बढ़ेंगी पाठक भी बढ़ेगा और आने वाले समय में उसके करमचारी भी बढ़ेगा तो Library का प्लान करते समय मैनेजमेंट करते समय Organization करते समय हमें फिफ्ट लोग का ध्यान रखना है कि Library का जो आज स्वरूप है वो 18-20 साल बाद आज वाला नहीं रहेगा वो बढ़ेगा हमें उसकी प्लानिंग उसी के अकॉर्डिंग करनी चाहिए मेनार रुपी संग्रह कक्ष की मांग मेनार यानि ऊपर बढ़ती हुई चो डॉक्टर रंगानाथन ने इस सुतर का मेनार रुपी संग्रह कक्ष की जो मांग है इस सुतर का संबन इसका सही उत्तर है D. पंचम सुतर या फिफ्फ लोग से जैसा कि मैंने आपको पताया कि डॉक्टर रंगानाथन कहते थे कि जैसे बच्चा उपर भी बढ़ेगा, दाइं भी बढ़ेगा, बाइं भी बढ़ेगा, उसी तरह से आपके लाइबरेरी भी उपर की और दाइं, बाइं और पीछे की और भविश्य में आने वाले समय में बढ़ेगी, तो हमें लाइबरेरी का प्लान करते समय एक मीनार रूपी या आपकी जो जिसकी मंजिल बना सकते हों भविश्य हम ऐसी बिल्डिंग का प्लान करना चाहिए और ये पुस्तकाले विज्यान के पांचमे सुत्र की मांग है, हमारा तेइसमा प्रशन है, फिनलैंड देश के दो लेखकों ने डॉक्टर रंगानाथन के पांच सुत्रों को अपरियाप्त बताते हुए छटवें बैस साथवें सुत्र का प्रतिपादन भी किया है, ये कौन से सुत्र है? तो डॉक्टर रंगानाथन ने लाइबरी साइंस के फाइव लॉज दिये थे, उसके पात बहुत सारे लोगों ने, बहुत सारे विदवानों ने इन फाइव लॉज पे रिसर्च की, इन्हें मॉडिफाई किया, रिवाइस किया और कई नए लॉज दिये, कुछ लोगों ने लाइबरी के ये जो पांस सुत्र थे, इनको मॉडर्ण वर्ड में इलेक्ट्रोनिक डॉक्यमेंट्स पर यूज किया, कुछ लोगों ने या कुछ विदवानों ने वैब पर यूज किया, कुछ विदवानों ने मीडिया पर यूज किया, और फिन्लैन द लेखक का पुस्तकाले में योगदान हो, C है प्रतिक करमचारी का पुस्तकाले में योगदान हो, B है प्रतिक राज्य में पुस्तकाले अधिनियम हो, इसका सही उत्तर है C A Web, फिनलैंड के जो दो विद्वान थे, उन्होंने कहा था कि पुस्तकाले विग्यान का छटा सुतर प्रतिक पाठक का अपना पुस्टकाले हो, प्रतिक पाठक का अपना लाइबरेरी होने चाहिए, और दूसरा उन्होंने बताया था कि प्रतिक लेखक का, प्रतिक राइटर जो है वो पुस्टकाले में योगदान दे, ये दो सुत्र और लाइबरेरी साइन्स के होने चाहिए हमारा 24 प्रश्न है डेटा फॉग या डेटा धुन्द शब्द किस से सम्मंदित है डेटा धुन्द मतलब डेटा का जो फॉग है उसका सम्मंद A है सूचना के प्रकार, B है सूचना के रूप, C है सूचना विस्वोर and d है उपरोक्त सबी से, इसका सही उतर है उपरोक्त सबी से डेटा धुन्द यानि 4 तरफ डेटा का परिसारण सूचना का प्रकार बदल गया है अभी वड़मान समय में सूचना एबल, पुस्तकों में नहीं आ रही, सूचना के प्रकार है वो परिवर्थित अनेक प्रकार से हम सूचना को ग्रहन कर सकते हैं, अपने फ्रेंड्स से ले सकते हैं, मीडिया से, निउस्वेपर से, टेलिविजन के चैनल से, आपका जो वाट्सप है, कई सारे सूचना पराप्त करने की प्रकार बदल गए हैं, सूचना का रूप भी चेंज हो गया है, अभ से भी हमें सूचना मिल गये, तो सूचना का रूप चेंज हो गया है, सूचना विस्फोल, literature का explosion हो गया है, सूचना की मातरा इतनी अत्यधिक हो गई है, कि हमें अपनी सूचना को ढूढने में, एक डेटा धुन्द या डेटा फॉग की तरह से हमें नहसूस होने लगा है, तो डेटा दुन्द का संबंध इन सभी से हैं। हमारा 25 प्रिश्ण है, सूचना साक्षर्ता मानक का प्रकाशन वर्ष है, जो information literacy है, वो standard जो प्रकाशित किया गया था, वो 1998 में प्रकाशित किया गया था, 1998 इसका सही अंसर है, Thank you, हम अपने questions की कुछ important शंकला में फिर से मिलेंगे, Thank you.